साथियों, असम की खुशहाली, यहाँ की प्रगति का एक बहुत बड़ा केंद्र असम के चाय बागान भी है। सोनितपुर की लाल चाय तो वैसे भी अपने अलग फ्लेवर के लिए जानी जाती है। सोनितपुर और असम की चाय का स्वाद कितना खास होता है, ये मुझसे बेहतर भला कौन जानेगा। इसलिए मैं हमेशा से चाय वर्कर्स की प्रगति को पूरे आसाम की प्रगति से जोड़ करके ही देखता हूं। मुझे खुशी है कि इस दिशा में असम सरकार कई सकारात्मक प्रयास कर रही है। अभी कल ही असम चाय बगीचा धन पुरस्कार मेला स्कीम के तहत असम के साढ़े सात लाख टी गार्डन वर्कर्स के बैंक खातों में करोड़ों रुपए सीधे ट्रांसफर किए गए। टी गार्डन्स में काम करने वाली गर्भवती महिलाओं को एक विशेष योजना के तहत सीधे मदद दी जा रही है। टी वर्कर्स और उनके परिवार के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए, जांच और इलाज के लिए टी गार्डन्स में ही मोबाइल मेडिकल यूनिट भी भेजी जाती है। मुफ्त दवाओं का भी इंतजाम किया जाता है। असम सरकार के इन्हीं प्रयासों से जुड़कर इस बार देश के बजट में भी चाय बागान में काम करने वाले हमारे भाई और बहनों के लिए एक हजार करोड़ रुपए की विशेष योजना की घोषणा की गई। टी वर्कर के लिए एक हजार करोड़ रुपए, ये पैसा आपको मिलने वाली सुविधाओं को बढ़ाएगा, हमारे टी वर्कर्स का जीवन और आसान बनाएगा।